नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वावत है Vampirehub.com की ओफिसील यूटूब चैनल पर और मैं हूँ आपका दोस्त अनुराग वीडियो इस्टार्ट करने से पहले एक आवस्यक सुचना हमारे यूटूब चैनल पर वीकली गिवववे चलता है दोस्तों कैसे हो आज हम बात करेंगे टोटल तीन वेकेंसिस की जिनमें कोल इंडिया की भरती सामिल यहाँ पर मैलेट पर सीधी भरती है आठवी पास दसवी पास आईटी आईए पास अपलाई कर सकते हैं और इस वेकेंसि की लाजट टेट है 15 नॉबर 2018 दोस्तों तीन वेकेंसि के बारे में बात करेंगे डीटेल में बारी बारी तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों पहली वेकेंसि आईए DCPU से पोश्ट हैं एसिस्टेंट कम डेटा एंट्री ओपरेटर के क्वालिफिकेशन है बारवी पास और इसके लिए सेलेक्शन बेश्ट रिटेंट टेस्ट इंटर्व्यू पर एज लिमिटे अटरा से 35 साल सेलरी मिलती है 10,000 रुपय पर मन्त और इसकी लाजट टेट है 31 अक्टूबर 2018 अगली वेकेंसी आए अर्वन डेवलेप्मेंट एंट हासिंग डिपार्टमेंट से यहाँ पर जूनियर इंजिनियर के पोस्ट है और इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं डिप्लोमा बी बिटेक इन सिविल मेकानिकल इलेक्ट्रिकल इंजिनिरिंग सेलेक्शन बेजट रिटेंट टेश्ट पर कोई इंटर्व्यू नहीं होगा एज लिमिटे अटर से 35 साल और सेलरी यहाँ पर मिलती ही 28,775 रुपया पर मन्त और इसकी लाजट टेट है पांच नॉमबर 2018 और दोस्तों आज हम इस वेकेंसी के बारे में कंप्लेट डीटेल्स के साथ बात करेंगे वो आई ए सेंट्रल कोल फिल्ट्स लिमिटेट के डिपार्ट्मेंट से यहाँ पर 760 ट्रेड अप्रेंटिस के पोस्ट हैं पोस्ट वाइस वेकेंसी डीटेल्स आप इस स्क्रीन पर देख सकते हैं अप्लिकेंसी को अप्लाई करने का डेट है 29 अक्टूबर से लेकर 15 नॉमबर के बीच में किसी के लिए कोई भी अप्लिकेंसी फीस नहीं है एज लिमिटे 18 से 30 साल सेलेक्शन बेश्ट हैं मैरिट पर बेश के लिए स्पेसीफाइड नहीं है नहीं है क्वालिफिकेंस deduction की बात करें तो वेल्डर के लिए 8 पास PLUS ITI वाले अप्लाई कर सकते हैं वहीं अधर पोस्ट के लिए 10 पास PLUS ITI वाले आप्लाई कर सकते हैं जौब लोकेशन जहारकंड है और आज का गीववे क्वेस्टन है बिर्वल का वास्तविक नाम क्या था आपके आप्संस हैं महेस्तास अला उद्दीन दारा सिको या फिर इन में से कोई भी नहीं अपनी जबा कमेंट बॉक्स में जरूर दें और आप बन सकते हैं एक सर्प्र वंदे मातरम